सा ग म ध म ध नि ध म।
जय मां मातंगी, जय मां छिन्नमस्ता, जय मां बगलामुखी। मेरे प्रिय साधकों और दर्शकों, आज जो मैं मंत्र आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ ये आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण मंत्र है। हमारे जितने भी साधक, जितने भी हमारे दर्शक हैं जो दूसरों का इलाज करने जाते हैं या फिर खुद के ही घर के किसी व्यक्ति का उतारा करके जलाना होता है या कोई उतारे की सामग्री जलानी होती है या फिर कोई भी ऐसी चीज़ जो घर में मिल जाए और आपको लगता है कि ये कोई तंत्र क्रिया की सामग्री है, तो उसे जलाते वक्त बहुत सारी सावधानी रखनी होती है। जैसे मान लीजिए आपने ताबीज धारण करके रखा है, तो आपको तो ये लग रहा होगा कि मैंने तो ताबीज धारण कर लिया, अब मेरी तो पूरी सुरक्षा हो गई होगी, पर ऐसा नहीं होता है। देखिए, ताबीज से क्या होगा, कोई चीज़ डायरेक्ट आपको आके छू नहीं सकती, लेकिन अगर आप ताबीज पहने हो और उसके बाद अगर कोई व्यक्ति आपको तंत्र क्रियाओं वाली कोई भी सामग्री अगर खिला देता है तो वो तंत्र आपको लग जाएगा। क्यों? क्योंकि वो तंत्र आपके पेट के अंदर गया है, है ना, वो क्रिया आपकी पेट के अंदर गई है, तो ये आप समझ लीजिए। और अगर मान लीजिए आप कोई तंत्र की अशुद्धियों को जला रहे हैं, जैसे मान लीजिए आपके घर में कोई पुतला मिल गया या कोई और तंत्र की सामग्री मिल गई, नींबू मिल गया या और भी कोई चीज़ मिल गई, आप उसको जलाना चाहते हैं और उसको जलाते वक्त आपको जो सावधानी रखनी होती है वो सावधानी ये होती है कि उसका धुआँ आपके नाक के माध्यम से आपके शरीर के अंदर प्रवेश ना करे, मतलब श्वास के माध्यम से, ऑक्सीजन के माध्यम से वो उसका धुआं आपके शरीर के अंदर प्रवेश नहीं करना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो आपको वो तंत्र जाके आपके शरीर में लग जाएगा। मतलब जिस तंत्र को आप जला रहे हैं या जो भी अशुद्धियों को, उतारे को आप जला रहे हैं, वो जलते समय उसमें से जो धुआं उठेगा उस धुएं के माध्यम से वो तंत्र भी बाहर निकलेगा और वो तंत्र आपके श्वास नलिका के अंदर चला जाएगा श्वास के माध्यम से। फिर क्या होगा, वो तंत्र उस सामग्री से तो जल के निकल गया लेकिन आपके शरीर के अंदर प्रवेश कर गया। जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति का आपने उतारा किया, वो रोग से पीड़ित है किसी, और आपने उसका उतारा करके जला दिया, उस समय अगर उसका धुआं उठ के अगर आपके श्वास नलिका में चला गया तो आप भयंकर से भयंकर रोगों से ग्रसित हो सकते हैं।
कई बार ऐसा होता है कि एकदम से आपको ये समझ में नहीं आता है, आप उतारे करते हो, लोगों को ठीक करते हो, उनके तंत्र की अशुद्धियों को जलाते हो, धीरे धीरे ऐसा होता है कि आपके शरीर में बहुत सारी गंदगी जमा हो जाती है और वो एक साथ कोई बहुत बड़े बीमारी के रूप में आपके शरीर में उभर के आती है और तब आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये तंत्र के वजह से हुआ है। आपको तो लगेगा कोई शारीरिक बीमारी है और इतनी बड़ी बीमारी हो जाएगी कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। तो ये बड़ा खतरनाक है। तो जैसे मैंने आप लोगों को पहले ही कहा है कि सांप पकड़ना बड़ी बात नहीं है, सांप तो कोई भी बच्चा भी पकड़ लेगा, लेकिन क्या होगा बाद में सांप काट देगा। तो सांप पकड़ना बड़ी बात नहीं है, सांप पकड़ने की कला आनी चाहिए इंसान को कि जब हम सांप को पकड़े तो वो हमें काटे नहीं, उसके डंग से हम बच सके, ये सीखना सबसे ज़रूरी बात होती है। ठीक उसी तरह ये तंत्र विद्या भी है, इसमें आपको किसी को ठीक करना, किसी का बुरा करना कोई बड़ी बात नहीं है, कोई भी कर लेगा, लेकिन ये क्रियाओं को करते समय खुद की सुरक्षा करना सबसे महत्वपूर्ण इसका भाग है। अगर आप खुद की सुरक्षा नहीं करते हैं तो धीरे-धीरे जो है आपको इसका नुकसान भी होगा। याद रखिए, तंत्र काट करना या किसी को ठीक करना बोले तो बहुत ताकत लगती है इसमें, बहुत सुरक्षा का ध्यान भी रखना होता है, क्योंकि ये उस तरह है जिस तरह एक कांच की बोतल अगर आप उठा के दीवार की तरफ फेंकोगे तो ब्लास्ट होके उसके टुकड़े आके आपके शरीर को लगेंगे। जब आप किसी का तंत्र काटते हैं उस समय आपकी बहुत ज़्यादा शक्ति लगती है, इंसान थक जाता है भयानक तरीके से, और उसको बचाव भी करना है, दसों तरफ ध्यान रखना है, कहाँ कहाँ से तंत्र तो नहीं आ रहा है, खुद की सुरक्षा तो बराबर है तो नहीं, कहीं कोई दिशा तो नहीं छूट गया बंधन का, ये सब बातों का ध्यान रखना होता है। अब इसमें ये जो मैं आज बताने जा रहा हूँ इस पे ज़्यादातर लोगों का ध्यान नहीं रहता है, जबकि एक सफल तांत्रिक जो होगा, जो सच में एक सच्चा तांत्रिक होगा, एक सच्ची विद्या होगी और सही में वो विद्या का प्रयोग करता होगा, तो उसके पास ये मंत्र जरूर होगा। अब ये जो मैं Bangali Mantra आपको दे रहा हूँ, ये भी स्वयं सिद्ध Bangali Mantra है। इस मंत्र का आपको प्रयोग कैसे करना है वो मैं आपको समझा रहा हूँ। इस मंत्र प्रयोग को हम बोलते हैं श्वास बंधन। मतलब जब भी आप कोई ऐसी क्रिया कर रहे हो जिसमें से कुछ खतरनाक चीज़ें जलेगी, जैसे कुछ खराब विद्या है, किसी के ऊपर काला जादू कर दिया है और वो सब सामग्री आपको मिली, मान लो किसी के घर में पुतला मिल गया, नींबू मिल गया, और भी कोई तंत्र की सामग्री मिल गई, या आपने ही किसी का उतारा किया हो और उसे आप जला रहे हो, तो उस समय जो धुआं उठेगा वो धुआं के माध्यम से जो तंत्र उठ रहा है वो आपके शरीर के अंदर प्रवेश ना कर सके श्वास नलिका के माध्यम से, इसीलिए आपके श्वास का बंधन किया जाता है। तो ये जो मंत्र है श्वास का बंधन करने का मंत्र है, ये याद रखिए। किस तरह इसका प्रयोग करना है मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले याद रखिए, आप कोई भी क्रिया करोगे तो अपना शरीर का बंधन तो आपको करना ही है।
शरीर का बंधन करने के बाद भी श्वास बंधन करना जरूरी है। पहले आप शरीर बंधन करेंगे, शरीर बंधन करने के बाद में आप श्वास का बंधन करेंगे, ठीक है, और उसके बाद ही ये क्रिया करेंगे। अब ये बंधन कैसे होगा इसका आप विधि समझ लीजिए। जैसे आपने एक बार मंत्र पढ़ा पूरा, एक श्वास में मंत्र पढ़ना है, मंत्र पढ़ना है और अपने छाती पे फूंक मारना है, फिर एक बार मंत्र पढ़ना है, फिर अपने छाती पे फूंक मारना है, ऐसा तीन बार करना है। मतलब तीन बार मंत्र पढ़ना है, तीन फूंक मारना है अपने छाती पे और दो फूंक एक्स्ट्रा मारना है, ठीक है। इस तरह जब आप करोगे तो आपका जो है श्वास नलिका का बंधन हो जाएगा। ये मंत्र देखिए स्वयं सिद्ध है, इसे भी आपको सिद्ध करने की जरूरत नहीं है। और मेरी हमेशा कोशिश रही है कि आपको एक अच्छा तांत्रिक बनाऊं, एक सफल साधक बनाऊं, क्योंकि देखिए मैंने आपको आज तक जो भी मंत्र ज्ञान दिया है, जो भी बताया है, मैंने स्टेप बाय स्टेप बताया है। मैंने हमेशा कहा है आपको धीरे धीरे ऊपर की तरफ चढ़ना है। आप एकदम से एक पैर नीचे रखोगे और दूसरा पैर दसवें सीढ़ी पे रखोगे तो टांग टूट जाएगी। तो याद रखिए, आप लोग सीखिए, जन कल्याण करिए। मेरी हमेशा कोशिश है, मैंने हमेशा मंत्र दिया, कभी छल कपट से मंत्र नहीं दिया। मैंने जैसा मंत्र है वैसा ही मंत्र दिया, उसमें से कोई शब्द मैंने कभी छुपा कर नहीं रखा। क्यों नहीं छुपा के रखा? क्योंकि अगर मैं छुपा के रखूँगा, आप प्रयोग करोगे तो आपको फ़ायदा नहीं होगा। आज तक हमारे चैनल पे इतिहास है, हमारे सब्सक्राइबर्स लोगों का या हमारे साधक लोगों का, उन्होंने हमेशा हमें बताया कि गुरुजी हम ये प्रयोग किए और सफल रहे हैं, और ख़तरनाक से ख़तरनाक प्रयोग में हमारे साधक और दर्शक जो है सफल रहे हैं। लेकिन दुख एक बात का है कि इतना मैं आप लोगों के लिए करता हूँ, निःशुल्क इतना मैं आप लोगों को सिखा रहा हूँ, एक सौ छत्तीस से ज़्यादा मंत्र भी आपको दे चुका हूँ और अभी कंटिन्यू है, देखिए और भी दे रहा हूँ, ये एक और मंत्र। पर आप लोग स्वार्थी स्वभाव से रहते तो दुख होता है। देखिए आप फीस तो नहीं दे रहे हो मुझे, आपसे मैं कोई पैसा तो नहीं ले रहा हूँ, लेकिन कम से कम गुरु दक्षिणा समझकर आप वीडियो को लाइक किया करें, कमेंट किया करें और हमारे वीडियो को शेयर करें। जितने भी आपके पास व्हाट्सएप ग्रुप है, इस Aghor Marg फैमिली को बढ़ाइए, है ना, क्योंकि आप इस परिवार के सदस्य, आपका फ़र्ज बनता है ये। आपसे कोई चार्ज नहीं लिया जा रहा है, आपको खुले मन से विद्या सिखाई जा रही है और आप लोग कमेंट नहीं करते, लाइक नहीं करते, सीधे चले जाते, तो बड़ा दुख होता है। फिर लगता है कि भाई मैं किसके लिए वीडियो बना रहा हूँ, स्वार्थी लोगों के लिए। तो जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं, आप लोग लाइक करें, हमारे अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को शेयर करें, जितने आपके पास व्हाट्सअप ग्रुप है उन सभी ग्रुपों में। और कुछ दिनों से मैं थोड़ा व्यस्त था तो आप लोग नाराज़ मत होइए, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा व्यस्त था तंत्र काट के कार्यक्रम में।
और एक बात आप सभी दर्शकों से कहना चाहूँगा, देखिए आप केवल मंत्र के वीडियो से ही अपेक्षा मत रखिए। आप अगर साधक बनना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं तो तंत्र काट के वीडियो भी देखिए, उसमें आपको सीखने मिलेगा, बहुत कुछ सीखने मिलेगा कि किस तरह भूत प्रेत लगते हैं, किस तरह क्रियाएं होती है, इंसान के जीवन में कितना तकलीफ होता है, उसे कैसे दूर किया जाता है। कई बार देखने से बहुत सी चीज़ें समझ में आती है, क्योंकि आपको इस राह पे चलना है। कुछ लोग बस सिर्फ मंत्र का वीडियो मिलेगा तो वीडियो देखेंगे, बाकी तंत्र काट का दूसरा वीडियो आएगा तो नहीं देखेंगे। ऐसा स्वार्थी स्वभाव क्यों रखते हो आप लोग? हर वीडियो को देखिए, कम से कम पूरा नहीं देख सकते तो थोड़ा सा तो देखिए दूसरे वीडियो को, और उसको लाइक करिए, कमेंट करिए, चैनल को आगे बढ़ाइए। आशा करता हूँ इस वीडियो पे मुझे कम से कम 2000 कमेंट और 10,000 लाइक मिलेंगे। चलिए, जय मां मातंगी, जय माँ छिन्नमस्ता, जय माँ बगलामुखी। खुश रहे, खुद का ख्याल रखें।